आज है day two morning affirmation का, तो affirmation कुछ इस प्रकार है, आज मैं बहुत खुश हूँ, आज मैं बहुत संतुष्थ हूँ या फिर आप इन दोनों affirmation को जॉइन कर सकते हैं, जैसे कि आज मैं बहुत खुश हूँ, और संतुष्थ हूँ जब आप ये affirmation डेली सुभा दोराएंगे सुभा का ये मतलब है कि आप इन affirmation को पूरे दिन में कभी भी दोरा सकते हैं लेकिन अगर आप शुरुआत अपनी किसी अच्छे affirmation के करेंगे तो आपके अप चेतनबन में ये signal जाएगा कि आप खुश और संतुष्ट हो जब आप सुभा ये बोलोगे कि मैं खुश और संतुष्ट हूँ तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी जिंदगी से बहुत खुश है और आपके पास जो भी चीज़े है उसको लेके आप संतुष्ट है सुभा की दी हुई ये affirmation आपके लिए बहुत अच्छी तरीके से काम करेगी मैं आप लोगों की practice करा रही हूँ और साथी साथ मैं भी इन affirmation का अभ्यास करना शुरू कर रही हूँ दोबारा से कोई चीज़ शुरू करो ना तो बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैंने सोचा कि day 5 challenge इफ आप लोगों के लिए ही नहीं बलकि मैं खुद भी accept करूँगी इसलिए कल का भी affirmation मैंने try की थी और आज day 2 की affirmation मैंने morning में ही तयाय कर ली थी और फिर मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ share किये जाए क्योंकि affirmation की series तो चल ही रही है आयोप ये videos बिगनस के काफी helpful हो रहे होंगे जिनको affirmation देने में या grateful होने में काफी problem होती है या फिर grateful होने में उनको feeling नहीं आती बट ये affirmation ज़रूर ट्राय करिये feeling आएगी और जो भी females ये video सुन रही है especially housewife और teenage girls तो वो मेरे become goddess workshop में शामिल हो सकती है इस workshop में आपको healing दी जाएगी proper self confidence कैसे boost करना है self love कैसे boost करना है अगर आपके in-laws या husband से नहीं अच्छी जम रही है तो इस चीज को कैसे heal करना है आपके relationships को कैसे heal करना है आपके अंदर जो negativity आ गई है कि आपको लगता है कि कोई मुझे time नहीं दे रहा है या मेरे husband मुझे time नहीं दे रहे है या फिर कोई teenage girl है किसी tease से जूज रही है तो वो इस become goddess session का part बन सकती है डीटेल स्क्रीन पे आ रही है और link description box में दी हुई है thanks for watching, bye